किसी किसी की लाइफ ऐसी होती है जिनका प्रोफेशनल लाइफ तो बहुत स्मूथली होता है बट पर्सनल लाइफ बिल्कुल इसके ऑपोजिट। आज के इस वीडियो में हम आपको kushal tandon की Life Journey के बारे में बताने वाले हैं, साथ ही क्यों उन्होंने अपना हाथ खुद तोड़ा था और शादी को लेकर उनके क्या ओपिनियन है। तो हेलो my families, मैं हूँ Ayesha और welcome है आपका Story With Ayesha में। kushal tandon का जन्म 28 मार्च 1985 को लखनऊ उत्तर प्रदेश के एक पंजाबी फैमिली में हुआ था, जहां उनके फादर बिल्लू टंडन यूपी के ट्रांसपोर्ट यूनियन के प्रेसिडेंट है और उनकी माँ एक हाउस वाइफ है। इसके अलावा कुशाल की दो बहनें भी हैं जिनका नाम टीना और भावना है और कुशाल घर के सबसे छोटे हैं जिसकी वजह से वो सबके लाडले हैं। वैसे कुशाल बहुत धार्मिक भी है, वो अपना हर काम स्टार्ट करने से पहले मंदिर और गुरुद्वारे जरूर जाते हैं और उनके आशीर्वाद के बाद ही वो कोई काम शुरू करते हैं। कुशाल ने अपनी स्कूलिंग एमपी के एक प्राइवेट स्कूल से करी और फिर हंसराज कॉलेज न्यू दिल्ली से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। कुशाल स्टडीज के साथ साथ एक अच्छे हॉकी प्लेयर भी थे और वो स्टेट लेवल के चैंपियन भी रह चुके हैं। पर जब वो धीरे धीरे मैच्योर हुए तो उन्हें अपना करियर एक्टिंग फील्ड में ही बनाना ठीक लगा। दरअसल जब वो कॉलेज में थे तब उन्होंने साल 2005 में ग्रासेन मिस्टर इंडिया कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था जिसमें वो फर्स्ट रनर अप रहे थे। तभी से वो कई सारे रैंप वॉक, प्रिंट शूट और एड कमर्शियल में भी काम करते थे और उन्होंने डिसाइड करा कि वो पहले एक्टिंग कोर्स करेंगे और फिर वो कोई शो का हिस्सा बनेंगे। न्यूयॉर्क फिल्म अकेडमी से एक्टिंग क्लासेस लेने के बाद उन्हें स्टार प्लस के एक हजारों में मेरी बहना है से अपना टेलीविजन में डेब्यू किया जो उनके लाइफ का बिग ब्रेक साबित हुआ। इसमें विराट का कैरेक्टर व्यूअर्स ने इतना पसंद किया कि वो घर घर विराट के नाम से फेमस हो गए और बहुत ही जल्दी उन्होंने इंडस्ट्री में अपना एक अलग प्लेस बना लिया। साथ ही उन्हें शो की वजह से गोल्ड अवार्ड्स और इंडियन टेली अवार्ड्स भी मिले। कुशाल कहते हैं कि उन्हें विराट के कैरेक्टर में ज्यादा वर्क नहीं करना पड़ा क्योंकि विराट का कैरेक्टर बिल्कुल उनके जैसा है, इसलिए उन्हें एक्टिंग करने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ती थी। इनफैक्ट वो कभी डायलॉग्स भी रिहर्सल नहीं करते थे बल्कि वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग डायलॉग्स बोलते थे जो स्क्रिप्ट से बिल्कुल मैच हो जाता था। खैर, इस शो के बाद वो अपने लुक्स की वजह से 50 सेक्सीएस्ट एशियन मैन के लिस्ट में सेकंड रैंक पर रहे और सेम ईयर ही उन्होंने नच बलिए सीजन 5 में पार्टिसिपेट भी किया जहां उनकी पार्टनर एलिना बोबा रही। फिर साल 2013 में उन्होंने पार्टिसिपेट किया बिग बॉस सीजन 7 में जहां उनका और गौहर खान का रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ और गौहर खान के साथ ही उन्होंने खतरों के खिलाड़ी सीजन 5 में पार्टिसिपेट भी किया और जब वो वहां अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे रहे थे तभी एक स्टंट के दौरान उन्हें चोट लग गई और उन्हें शो से बाहर निकलना पड़ा। फिर वो नजर आए सोनी टीवी के शो बेहद में जहां उन्होंने अर्जुन शर्मा का रोल प्ले किया था ऑपोजिट जेनिफर विंगेट और फिर उन्हें बेहद 2 का भी ऑफर आया था पर उन्हें शो की स्टोरी उतनी अट्रैक्टिव नहीं लगी इसलिए उन्होंने इस प्रोजेक्ट में काम नहीं किया। करंटली वो एकता कपूर के शो बरसाते में Reyansh लांबा का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं जिनकी को स्टार शिवांगी जोशी है और वो कहती है कि कुशाल और उनकी जोड़ी बहुत यूनिक है। उन्होंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो उनके साथ काम करने वाली है पर कुशाल एक बहुत ही अच्छे एक्टर है जो अपना हर सीन परफेक्ट देते हैं। वेल, जिस तरह उनकी प्रोफेशनल लाइफ बिल्कुल स्मूथली बीती है वैसे ही उनकी पर्सनल लाइफ बिल्कुल इसके ऑपोजिट है। कुशाल की पहली गर्लफ्रेंड एलिना बोबा जो एक बल्गेरियन मॉडल है और उनकी पहली मुलाकात कुशाल के एक्टिंग कोर्स के दौरान हुई थी, जहां दोनों साथ में एक्टिंग क्लासेस करते थे और उसी बीच उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और दोनों नच बलिए सीजन फाइव का भी हिस्सा बने थे। पर तीन साल के बाद कुछ पर्सनल इशू की वजह से उनका ब्रेकअप हो गया। फिर कुशाल गौहर खान के साथ भी रिलेशनशिप में आए थे और उन दोनों की जोड़ी को देखने के बाद सभी को ऐसा लग रहा था कि ये दोनों कभी अलग नहीं होंगे। लेकिन कुशाल के एक ट्वीट ने सभी को शॉक कर दिया, जहां पर उन्होंने अपने ब्रेकअप की न्यूज रिवील करी और कहा कि गौहर और उनका कास्ट बिल्कुल अलग है, इसलिए फैमिली उनके रिलेशन को एक्सेप्ट नहीं करती। फिर जब वो टीवी शो बेहद में काम कर रहे थे तब उनकी को स्टार अनेरी बजारे के साथ उनका नाम जुड़ा था। पर एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने क्लियर करा कि ये सब बस र्यूमर्स है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। कुशाल का नाम अंकिता लोखंडे, रिधिमा पंडित और मृणाल ठाकुर के साथ भी जुड़ा था, लेकिन इन सबको वो अपना बेस्ट फ्रेंड मानते हैं और कहते हैं कि उन्हें लव मैरिज नहीं बल्कि अरेंज मैरिज करना है। अगर उनके पेरेंट्स उनके लिए कोई लड़की ढूंढ रहा है तो ढूंढे, क्योंकि वो इस बात को लेकर क्लियर है कि उन्हें इंडस्ट्री की लड़कियों से शादी नहीं करनी। इसकी वजह ये है कि वो काम से लौटने के बाद सेम काम की बातें घर पर नहीं करना चाहते और शायद वो लव और अरेंज मैरिज दोनों करना चाहते हैं। बस फर्क इतना है कि उनकी पार्टनर उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट हो। खैर, कुशाल अपने लाइफ में जो भी करे, जिसके साथ भी रहे, पर फैंस उन्हें हमेशा खुश देखना चाहते हैं और हमेशा नेक्स्ट प्रोजेक्ट पर वर्क करते हुए देखना चाहते हैं। तो ये थी एक प्यारी सी Life Journey Kushal Tandon के ऊपर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप इसी तरह के लाइफ जर्नीज वीडियो देखना पसंद करते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले और हमारे साथ हमारी फैमिली का हिस्सा जरूर बने।